नमस्कार आप देखरें सेटी पोस्ट मैं हूँ अभिसेक मिस्रा बिहार के नवादा के हिस्वा से बीजेपी बिधायक अनिल सिंग अपनी बेटी को वापस ले आए हैं कोटा से बिहार और इसके लिए उनको पास निर्गत किया गया था बिजेपी बिधायक का ये तर्क है कि सरकार ने जो पास की प्रिक्रिया शुरू की है उसी प्रिक्रिया का पालन करते हुए मुझे पास निर्गत किया गया है मैंने वही प्रिक्रिया का पालन किया है और अपनी बेटी को मैं वापस ले आया हूँ लेकिन विपक्स हमलावर है नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादो ने भी या मांग की है कि वी सरकार के अस्तर से उनको भी पास निर्गत किया जाए ताकि वे बिहार के 65 सोचात्र जो कोटा में फसे हुए हैं उनको वापस लापैजाहिर है इसको लेकर बिहार में सियासत तेज हो गई है और बिहार के नवादा के हिस्वा से विधाय का निल सिंग की वज़े से मामला गरम हो चला है विपक्ष सीम नितीज कुमार पर लगातार हमलावर है तेजस्वी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि खास लोगों के परतिश समर्पित बिहार सरकार अगर कोटा में फसे आम वे दियार्थ पर लेकर निशाना साधा है सिम नितीज कुमार पर लिखा कि विःखार सीम यूपी सीम को कह रहे थे कि उन्हें कोटा में फसे चात्रों को वापस लाने के लिए बसों की अनुमती नहीं देनी चाहिए दूसरी तरह अपने मेले को गोपनिये तरीके से उनके बेटे को बीजेपी को पास बाट रहे हैं फस्तो रहा है गरीब और अब तेजस्वियादों ने मांग कि है कि हमको भी बीजेपी विधायक वाला पास चाहिए ताकि बिहार लेकर आएं राहिनिती गर्मा गई है इस खबर मितना ही अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे इसे अप हुआ हुआ है